हेलो फ्रेंड्स, मैं रंजित GS AAJTAK में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों 67 BPSC, CDPO, auditor, AAO, BSSC, Bihar SI और बिहार के अन्य एग्जाम को ध्यान में रखते हुए बिहार सामान्य ज्ञान के अंतर्गत जो एमसीक्यू सीरीज चलाया जा रहा है उसका नौवां वीडियो आज मैं आप लोग के समक्ष लेकर आया हूं। और इसमें वैसे ही प्रश्नों का कलेक्शन किया गया है जो आपके एग्जाम में हमेशा पूछा जाता है और इनके प्रश्नों का जो कलेक्शन है वो क्राउन एवं लूसेंट सामान्य बिहार सामान्य ज्ञान से लिया गया है। तो काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो होने वाला है, वीडियो को अंत तक देखें। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों इससे पहले आठ वीडियो ऑलरेडी अपलोड किया जा चुका है, अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो डेफिनेट रूप से देखिए, काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो है। चलिए जानते हैं सभी प्रश्नों को।
तो दोस्तों
आप अगर आप यूपीएससी या किसी भी स्टेट पीसीएस की तैयारी करते हैं या फिर कोई भी अन्य एग्जाम की तैयारी करते हैं तो ग्रेड अप आपके लिए एक बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म हो सकता है, जहां आपको लाइव क्लासेस की सुविधा मिल जाती है, टेस्ट सीरीज की सुविधा मिल, मिल जाती है, फ्री वीडियोज़ मिल जाते हैं, प्रीवियस ईयर पेपर मिल जाते हैं और फ्री क्विज की व्यवस्था है। साथ साथ आपको एक बेस्ट स्टडी मटेरियल भी मिल जाता है। तो आप अगर इसे ज्वाइन करना चाहते हैं तो डेफिनेट रूप से ज्वाइन करें, काफ़ी अच्छा प्लेटफॉर्म है। अगर आप इसे हमारे कूपन कोड आज तक 50 के थ्रू ज्वाइन करते हैं तो आपको 50% का डिस्काउंट मिल जाएगा। ठीक है, आज तक 50 के ज्वाइन करेंगे तो 50% का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो यहाँ आपको एक अच्छा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कराया जाता है जहाँ आपको बेस्ट एक्सपीरियंस फैकल्टीज मिल जाते हैं और साथ साथ आप यहाँ देख रहे हैं कि आपको प्रैक्टिस सेट के साथ साथ स्टडी मटेरियल, बेस्ट फैकल्टी और लाइव क्लासेस होते हैं जो आपको टीचर्स लाइव आकर पढ़ाते हैं। दोस्तों बिहार सामान्य ज्ञान एमसीक्यू सीरीज के अंतर्गत ये नौवां वीडियो है और इसमें मैंने अभी तक जो भी वीडियो बनाया था उसमें एंशिएंट और मेडिएवल हिस्ट्री को कवर कर लिया है और आज से आपके मॉडर्न हिस्ट्री चलेंगे, बिहार के मॉडर्न हिस्ट्री। ठीक है, तो पहला जो प्रश्न है वो है कि यूरोपीय व्यापारियों को पटना में अपने फैक्ट्री स्थापित नहीं किए, इनमें से कौन सा यूरोपीय व्यापारी था जो पटना में अपना कोई भी फैक्ट्री स्थापित नहीं किया? तो वो था दोस्तों फ्रांसीसी, जिन्होंने पटना में कोई फैक्ट्री अपना स्थापित नहीं किया। तो ऑप्शन सी इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि अंग्रेजी यात्री जो थे, अंग्रेज यात्री पीटर मुंडी, ठीक है, पीटर मुंडी किस मुगल शासक के समय बिहार की यात्रा पर आए थे? याद रखेंगे, अंग्रेज यात्री पीटर मुंडी किस मुगल शासक के समय बिहार की यात्रा पर आए थे? दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जिस समय आए थे उस समय यहाँ का शासक थे शाहजहां। ठीक है, तो ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि किस अंग्रेज यात्री ने बिहार में 1670 से इकहत्तर के बीच जो अकाल पड़ा था उसकी चर्चा की थी? ठीक है, किस अंग्रेज यात्री ने 1670-71 में बिहार में जो भीषण अकाल पड़ा था उसकी चर्चा की थी? तो दोस्तों उसकी चर्चा करने वाले थे जॉर्ज मार्शल। कौन थे? George Marshall. तो ऑप्शन ए इसका सही जवाब हो जाएगा। अब अगला नेक्स्ट प्रश्न है कि अंग्रेजों ने पटना में अपनी फैक्ट्री किस मुगल शासक के शासनकाल में स्थापित की? ठीक है, अंग्रेज जो थे वो पटना में जो फैक्ट्री स्थापित किए तो उस समय मुगल शासक कौन था यहाँ का? तो दोस्तों उस समय मुगल शासक शाहजहां थे जिस, जिस समय इन्होंने यहाँ पे फैक्ट्री स्थापित की। तो ऑप्शन बी सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि बिहार में, बिहार के क्षेत्र में सर्वप्रथम कौन आया? मतलब बिहार के क्षेत्र में सबसे पहले कौन आया, मतलब कौन यूरोपीय आया? आप कहने का मतलब यह है अंग्रेज है, डेनिश है, डच है, पुर्तगाली है। तो अगर बात करें भारत में तो भारत में चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में ही पुर्तगाली आ चुके थे और बिहार में भी सबसे पहले आने वाले पुर्तगाली ही थे। तो ऑप्शन डी इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है बिहार में डच फैक्ट्री की स्थापना कब हुई? तो डच फैक्ट्री अभी जो वर्तमान पटना कॉलेज है उसी के आसपास में था। तो डच फैक्ट्री जो है वो सोलह सौ बत्तीस में स्थापित हुआ था। तो ऑप्शन इसका डी सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है बिहार में डेनिश फैक्ट्री की स्थापना कब हुई? ठीक है, बिहार में डेनिसों, डेनिसों ने अपनी फैक्ट्री कब स्थापित की? तो सातवें प्रश्न का आपका सही जवाब हो जाएगा सत्रह सौ चौहत्तर में डेनिसों ने यहाँ पे फैक्ट्री स्थापित की थी। तो ऑप्शन ए सही जवाब हो जाएगा। दोस्तों अगर चाहते हैं आप इसका पीडीएफ लेना तो इसके पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी और पीडीएफ के लिए आपको GS AAJTAK के नाम से, ठीक है, GS AAJTAK के नाम से आपका टेलीग्राम ग्रुप है, उस टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन कीजिए और वहां पे मैं पीडीएफ आपको डेफिनेट रूप से शेयर कर देता हूं एक दिन बाद। तो आपको यहाँ पे पीडीएफ भी इसका मिल जाएगा विद आंसर। ठीक है, तो इसका पीडीएफ चाहिए तो GS AAJTAK या फिर gs aajtak वन, दो टेलीग्राम ग्रुप है, आप दोनों में से कोई भी ज्वाइन कर सकते हैं या दोनों ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट प्रश्न है, आठवां प्रश्न है कि वर्तमान पटना कॉलेज की उत्तरी इमारत किसकी फैक्ट्री थी? तो मैंने अभी बताया कि वर्तमान पटना कॉलेज जो है वो किसके समय, किसकी इमारत थी, किसकी फैक्ट्री थी वहाँ। तो उस समय जो पटना कॉलेज था उस समय पटना कॉलेज के आसपास के जो क्षेत्र थे वो डच फैक्ट्री थे। ठीक है, तो ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा। वर्तमान गुलजार बाग स्थित गवर्नमेंट प्रिंटिंग प्रेस किसकी फैक्ट्री थी? ठीक है, गवर्नमेंट प्रिंटिंग प्रेस जो गुलजार बाग में स्थित है, वर्तमान गुलजार बाग में, वो किसकी फैक्ट्री थी? तो दोस्तों वो बता दें आपको कि वो अंग्रेज की फैक्ट्री थी। ठीक है, अंग्रेज लिखा गया है यहाँ, ठीक है, अंग्रेज यहाँ होना चाहिए था। ठीक है, तो ये टाइपिंग मिस्टेक है, अंग्रेज होना चाहिए। तो अंग्रेजों की फैक्ट्री थी जो गुलजार बाग में, वर्तमान गुलजार बाग का जो क्षेत्र है जहाँ पे एक गवर्नमेंट प्रिंटिंग प्रेस है, वो क्या था, गुलजार बाग का जो क्षेत्र था वो अंग्रेजों की फैक्ट्री थी। नौवां, दसवां प्रश्न है कि अंग्रेजों को पट, अंग्रेजों के पटना फैक्ट्री का प्रधान जॉर्ज चर्नाक कब बना? तो अंग्रेजों ने पटना में जो फैक्ट्री स्थापित की थी उसके प्रधान किसको बनाया था? जॉर्ज चर्नाक को। तो ये चर्नाक, जॉर्ज चर्नाक जो है पटना फैक्ट्री के कब प्रधान बने थे? तो वो दोस्तों ये बने थे सोलह ईस्वी में। कब बने थे? सोलह ईस्वी में। तो ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप किसी भी तरह का कोई आपके मन में प्रश्न है तो आप GS AAJTAK वन, ठीक है, GS AAJTAK वन के नाम से टेलीग्राम चैट ग्रुप है, वहां ज्वाइन कर सकते हैं। वहां आप हमसे किसी भी तरह के जो भी आपके मन में सवाल है वो पूछ सकते हैं। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, नवाब अलीवर्दी खां बिहार का कार्यकाल क्या था? मतलब बिहार में नवाब अलीवर्दी खां का जो कार्यकाल था वो क्या था? दोस्तों मैं आपको बता दूं कि बिहार में अलीवर्दी खां का जो कार्यकाल था वो सत्रह सौ चौंतीस से सत्रह सौ चालीस के बीच था। तो ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, अलीवर्दी खां ने बंगाल की गद्दी कब अधिकार कर लिया? बंगाल की गद्दी कब हथिया लिया इन्होंने? तो बंगाल की गद्दी इन्होंने 1740 ईस्वी में हथिया लिया था। ठीक है, ऑप्शन सी सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, बंगाल के नवाबों में किसने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थानांतरित किया कर लिया? ठीक है, बंगाल के कौन से नवाब थे जिन्होंने अपनी राजधानी को मुर्शिदाबाद से कहाँ लेकर आए? मुंगेर लेकर आए। तो ये थे मीर कासिम। ठीक है, मीर कासिम ये चाहते थे कि अंग्रेजों से इनका मुक्ति मिले, अंग्रेजों से पाला छूटे, तो इसीलिए इन्होंने क्या किया कि अपनी राजधानी ही चेंज कर दी और मुर्शिदाबाद से उठाकर कहाँ ले आए? मुंगेर लेकर चले आए थे। नेक्स्ट प्रश्न है, चौदहवां प्रश्न है कि 1748 में अलीवर्दी खान ने रानी सराय के युद्ध में किसे पराजित किया? ठीक है, अलीवर्दी खान ने रानी सराय का युद्ध, याद रखेंगे ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। 1748 ईस्वी में अलीवर्दी खान ने रानी सराय के युद्ध में किसे पराजित किया था? तो इन्होंने अफगानों को पराजित किया था। रानी सराय के युद्ध में किसे पराजित किया था? अफगानों को पराजित किया था। तो ऑप्शन ए इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन बिहार का प्रथम नायब नाजिम था? ठीक है, नायब नाजिम था बिहार का प्रथम नायब नाजिम किसे बनाया गया था? तो दोस्तों बिहार का प्रथम नायब नाजिम थे वो राजा राम नारायण थे। ठीक है, कौन थे? राजा राम नारायण थे। तो ऑप्शन डी सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, 1733 में मुगल सम्राट मोहम्मद शाह ने किसे बिहार की सूबेदारी प्रदान की? 1733 में मोहम्मद शाह ने बिहार की सूबेदारी किसे प्रदान कर दी? तो 1733 में बिहार की सूबेदारी सुजाउद्दीन को दे दिया गया था। किसको? सुजाउद्दीन को दे दिया गया था। तो सोलहवां का सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट है, अलीवर्दी खान ने बिहार में अफगानों को किस युद्ध में पराजित किया? अफगानों को किस युद्ध में पराजित किया? तो मैंने अभी इसका चर्चा भी किया था, रानी सराय के युद्ध में अलीवर्दी खान ने इसे पराजित किया था। और ये रानी सराय कहाँ था? तो रानी सराय दोस्तों वर्तमान पटना के आसपास में ही था, तो पटना के युद्ध भी कहते हैं इसको। तो ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, रानी सराय के युद्ध में या पटना के युद्ध में अफगानों को पराजित किया था। नेक्स्ट है, बिहार में कहाँ अलीवर्दी खान ने मराठों को पराजित किया? ठीक है, मराठों को अलीवर्दी खान ने कहाँ पराजित किया बिहार में? तो अठारहवें प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा फतुहा के समीप, यह भी पटना के नजदीक ही है, फतुहा के समीप। तो ऑप्शन ए इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, बिहार के किस उपनवाब को अफगानों ने 1748 में हत्या कर दी? ठीक है, बिहार के किस उपनवाब को अफगानों ने 1748 में हत्या कर दी? तो ये थे हैबत जंग। कौन थे? जैनुद्दीन हैबत जंग को अफगानों ने हत्या कर दिया था 1748 में। तो उन्नीसवें प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, बीसवां प्रश्न है, प्लासी के युद्ध के उपरांत बिहार का उपनवाब बना। ठीक है, प्लासी का युद्ध आप लोग जानते हैं, प्लासी के युद्ध ही अंग्रेजों के जो है पूरी विस्तारवादी नीति को काफी बढ़ा दिया था। तो प्लासी के युद्ध सत्रह सौ सत्तावन में हुए थे। ठीक है, और किनके किनके बीच हुए थे ये हमें कमेंट करके आप जरूर बताइएगा कि प्लासी का युद्ध किनके किनके बीच हुए थे और प्लासी के युद्ध के उपरांत बिहार के उपनवाब किसे बनाया गया। तो इस समय बिहार के जो उपनवाब बनाए गए थे वो थे मीरन। कौन थे? मीरन को बिहार का उपनवाब बनाया गया था। तो ऑप्शन ए सही जवाब हो जाएगा। तो दोस्तों बिहार आने वाला प्रथम अंग्रेज यात्री कौन था? तो बिहार आने वाला प्रथम यात्री अंग्रेज यात्री जो थे वो रैल्फ फिच थे। ठीक है, रॉल्फ फिच कहीं कहीं देखेंगे, रैल्फ फिच थे। तो ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, बिहार में ब्रिटिश सत्ता का सर्वप्रथम विरोध किसने किया? ब्रिटिश सत्ता के सर्वप्रथम विरोध करने वाले बिहार में अगर बात करें तो ये थे दोस्तों अली गौहर। इन्होंने ही सबसे पहले बिहार में जो अंग्रेजों का विस्तारवादी नीति था तो बिहार में इन्होंने सर्वप्रथम सत्ता का जो बिहार में सत्ता का जो सर्वप्रथम विरोध करने वाले अली गौहर ही थे। तो ऑप्शन सी सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, अली गौहर ने कब पटना में घेरा डाला था? अली गौहर ने कब पटना में घेरा डाला था? तो 1760 में इन्होंने पटना में घेरा डाला था। तो ऑप्शन डी सही जवाब हो जाएगा चौबीसवें प्रश्न का। नेक्स्ट प्रश्न है, ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार, उड़ीसा की दीवानी का अधिकार प्रदान किया। तो ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी का अधिकार जो है वो बक्सर के युद्ध के बाद दिया गया था। तो ये प्रदान कौन किए थे? शाह आलम द्वितीय ने किए थे। तो ऑप्शन सी इसका सब सही जवाब हो जाएगा। जब बक्सर के युद्ध हुआ था तो सत्रह सौ चौंसठ में और सत्रह सौ चौंसठ के बाद सत्रह सौ पैंसठ में जो इलाहाबाद की संधि से बक्सर का युद्ध समाप्त हुआ था, तब शाह आलम द्वितीय ने बिहार, बंगाल और उड़ीसा की दीवानी अंग्रेजों को सौंप दी थी। नेक्स्ट प्रश्न है, मीर कासिम को अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर लाने का क्या कारण था? ठीक है, मुर्शिदाबाद से मुंगेर जो मीर कासिम ने अपनी राजधानी लेकर आ गए, इसका मूल कारण क्या था? तो इसका मूल कारण जो दोस्तों था, अंग्रेजों के हस्तक्षेप के कारण ये काफी परेशान थे, इसीलिए इन्होंने अपनी राजधानी को यहाँ लेकर आ गया। तो ऑप्शन सी सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, बिहार के लिए एक लगान परिषद का गठन कब किया गया? ठीक है, एक लगान परिषद मतलब रेवेन्यू काउंसिल ऑफ पटना का गठन कब किया गया? तो सत्ताईसवें प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा 1770 में। ठीक है, रेवेन्यू काउंसिल ऑफ पटना का गठन कब किया गया था? 1770 में किया गया था। तो सत्ताईसवें प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए। अट्ठाईसवां प्रश्न, धीरज नारायण को हटाकर सिताब राय को कंपनी द्वारा बिहार का नया दीवान कब बनाया गया? ठीक है, तो धीरज नारायण को जब हटा दिए गए तो सिताब राय को कंपनी का नवाब बनाया गया बिहार के अंतर्गत। तो ये कब हुई? तो ये घटना जो है वो सत्रह सौ सड़सठ की घटना है, तो ऑप्शन डी इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, पटना में गोल घर का निर्माण किस गवर्नर के काल में हुआ? ये कई, ये प्रश्न कई बार आया भी है। तो पटना में गोल घर का जो निर्माण था वो मुख्य रूप से अनाजों के भंडार के लिए बनाया गया था और इस समय जो गवर्नर जनरल थे वो थे दोस्तों लॉर्ड कॉर्नवालिस। कौन थे? लॉर्ड कॉर्नवालिस। ठीक है, तो ऑप्शन डी सही जवाब हो जाएगा। पटना में पहले अंग्रेज मजिस्ट्रेट बताइए, पटना के पहले अंग्रेज मजिस्ट्रेट कौन थे? तो वो थे चार्ल्स फ्रांसिस ग्रांट। कौन थे? Charles Francis Grant. तो ऑप्शन बी सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, बिहार में सोरे व्यापार का एकाधिकार अंग्रेजों को किसने प्रदान किया? बिहार में सोरे का जो व्यापार होता था उसका एकाधिकार अंग्रेजों ने किसके किसके द्वारा प्रदान किया गया अंग्रेजों को यह एकाधिकार दोस्तों? तो इकतीसवें प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, मीर जाफर के द्वारा ये प्रदान किया गया था। ठीक है, ऑप्शन बी सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, मीर कासिम ने बंदूकों एवं तोपों की कारखाना कहाँ स्थापित की? ठीक है, तो मीर कासिम ने अपने जो नई राजधानी बनाया था मुंगेर, इसी को बंद, यहीं पे इन्होंने बंदूकों और तोपों की कारखाना स्थापित की। तो ऑप्शन सी सही जवाब हो जाएगा। बक्सर का युद्ध कब हुआ? ठीक है, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, आजकल डेट भी पूछे जा रहे हैं। तो बक्सर का युद्ध जो हुआ 22 अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ को हुआ था। ठीक है, कब हुआ था? 22 अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ को ये युद्ध हुआ था। नेक्स्ट है, बक्सर के युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया था? यह भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो बक्सर के युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व जो है वो किया गया था हेक्टर मुनरो के द्वारा। किसके द्वारा किया गया था? तो चौंतीसवें प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, हेक्टर मुनरो के द्वारा। नेक्स्ट है, बक्सर के युद्ध में अंग्रेजों ने किसके विरुद्ध युद्ध किया था? बक्सर के युद्ध में अंग्रेजों ने किसके विरुद्ध युद्ध किया था? मीर कासिम, सिराजुद्दौला, शुजाउद्दौला और शाह आलम द्वितीय। तो इस तीनों के संयुक्त सेना को पराजित कर दिया गया था अंग्रेजों के द्वारा। तो ऑप्शन डी इसका सही जवाब हो जाएगा। बक्सर के युद्ध की समाप्ति के लिए किस संधि के साथ हुआ? तो दोस्तों बक्सर का युद्ध का जो समाप्ति था वो इलाहाबाद की संधि के साथ हुआ था। ठीक है, और ये संधि हुआ था सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। तो इलाहाबाद के संधि के बाद ही बिहार, बंगाल और उड़ीसा की दीवानी अंग्रेजों को सौंप दी गई थी। तो ऑप्शन सी सही जवाब हो जाएगा। दोस्तों अगर आप किसी तरह के चैट ग्रुप को, मतलब आप हमसे चैट करना चाहते हैं तो टेलीग्राम का जो ग्रुप है GS AAJTAK वन, इसे ज्वाइन कीजिए और यहाँ पे आपको इस दोनों ग्रुप में पीडीएफ भी मिल जाएंगे। तो आज के लिए इतना ही। हमें पूरी उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए।